नमस्कार, मैं कमलेश जादवानी Vyapaar Vishwa के चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो में हम phenyl कॉन्सेंट्रेट का फार्मूला के बारे में बात करेंगे। यह एक नया फार्मूला है जिसके लिए आपको क्लीनिंग इंडस्ट्री में काम करने वालों को यह वीडियो अंत तक देखना चाहिए। वीडियो से जुड़े रहें और अपना ज्ञान बढ़ाएँ। जुड़ेगा भारत तभी तो बढ़ेगा भारत। आज के वीडियो में हम पाँच पॉइंट पर बात करेंगे, जिसमें से पहले पॉइंट में हम मैन्युफैक्चरिंग चालू करने से पूर्व कौन सी तैयारी करनी चाहिए। सेकंड पॉइंट में हम मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल होने वाले केमिकल्स के नाम के बारे में जानेंगे। थर्ड पॉइंट में हम फ्लो चार्ट में मैन्युफैक्चरिंग में कौन सी स्टेप में कौन सा केमिकल डालना है और क्या प्रिकॉशन लेने हैं उसके बारे में मैं डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन दूंगा। फोर्थ पॉइंट में हम कौन सा केमिकल कितनी मात्रा में परसेंटेज में एडिशन करना है और आपके प्रोडक्ट की कॉस्ट आपके हाथ में होनी चाहिए, उसके लिए पांचवें पॉइंट में हम कौन सा केमिकल क्यों इस्तेमाल किया है उसकी वजह आपको शेयर करूंगा। अकॉर्डिंगली आप यह वीडियो देखकर आपके प्रोडक्ट की कॉस्ट आप बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। आपके प्रोडक्ट की कॉस्ट यह आप मैनेज कर सकते हैं। आपके प्रोडक्ट का क्वालिटी आपके हाथ में होगा। पहले पॉइंट में हम सेफ्टी इक्विपमेंट के बारे में बात करेंगे। जो भी पीपीई किट आपके पास अवेलेबल होगा उस पीपीई किट में goggle, apron, hand gloves, safety shoe और इंडस्ट्रियल मास्क में से जो भी मास्क आपके पास अवेलेबल होगा वह आप पहन लें। उसके पश्चात ही काम स्टार्ट करें और जो भी काम करेंगे उसे रिकॉर्डिंग के लिए आपके पास में बुक होना ही चाहिए। इस पॉइंट में हम कौन-कौन से केमिकल इस्तेमाल किए हैं उसके बारे में जानेंगे। पहला केमिकल है pine oil. जो भी pine oil आपके पास अवेलेबल होगा, 32% होगा, 22% होगा, वो भी चलेगा। पीईजी 15 कोकोमोनियम क्लोराइड, यह लिक्विड होगा। उसके बाद का केमिकल है प्रोपिलीन ग्लाइकॉल मोनोमिथिल ईथर। उसके पश्चात जो नेक्स्ट केमिकल है sodium lauryl sarcosinate. Next chemical है आरओ वाटर और टेट्रासोडियम EDTA, इसका 38% सॉल्यूशन बनाना है। इसके बारे में भी विस्तृत जानकारी दूंगा। तो नेक्स्ट पॉइंट में हम कौन सा केमिकल कौन सी कितने स्टेप में डालना है, क्या प्रिकॉशन लेना है उसके बारे में। सबसे पहले pine oil लीजिए, उसे पीईजी 15 कोकोमोनियम क्लोराइड में स्लोली एडिशन करते हुए मिक्सिंग स्टार्ट रखना है और स्टरिंग तो कांस्टेंट स्टार्ट ही रखना है। जब यह विजुअली आपको दिख जाए कि दोनों अच्छे से मिक्सिबल हो गए हैं, उसके पश्चात आपको उसमें प्रोपिलीन मोनोमिथिल ईथर यह ऐड करना है, यह भी लिक्विड है। उसके मिक्सिंग के टाइम में आपको थोड़ा प्रिकॉशन लेकर ऐड करना है, स्टरिंग कांस्टेंट चालू रखनी है। उसके पश्चात सोडियम लॉरिल सैक्रोसिनेट यह पाउडर ऐड करनी है। एडिशन यह स्लोली करनी है, कांस्टेंट स्टरिंग चालू रखना है। उसके पश्चात आपको इसमें EDTA यह 38% बना लेना है, यानी 38 ग्राम लेकर 100 पर 100 ग्राम वाटर में इसे ऐड कर उसे ऐड कर देना है। यहाँ पर जो वाटर इस्तेमाल करेंगे वो बैच में का ही वाटर लेना है। उसके पश्चात बचा हुआ जो वाटर है वह ऐड कर देना है। यह कांस्टेंट स्टरिंग के साथ में पूरा लिक्विड जो बनेगा उसका colour clear pale yellow colour होना लगभग होगा। सेकंड थिंग, इसका पीएच 9 से 10 के बीच में आना चाहिए। इस लिक्विड को आप एक लीटर कॉन्सेंट्रेट गैस होता है। इस लिक्विड का आप 64 लीटर तक रेगुलर क्वालिटी बना सकते हैं और डाइल्यूशन कर आप क्वालिटी में चेंजेस कर सकते हैं। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट, जिसमें एक किलो या फिर एक लीटर कॉन्सेंट्रेट बनाने के लिए कौन सा केमिकल कितनी मात्रा में लेना है। यहाँ पर एक लीटर में pine oil की यह मात्रा 150 ग्राम लेना है। PEG 15 कोकोमोनियम क्लोराइड यह 70 ग्राम लेना है। Next chemical propylene glycol monomethyl ether यह 50 ग्राम लेना है। सोडियम लॉरल सैक्रोसिनेट यह 250 ग्राम लेना है। आरओ वाटर यहाँ पर 470 ग्राम लेना है और preservative यह 10 ग्राम या उससे कम मात्रा आप ले सकते हैं। यह कम करने के पश्चात आपको उसमें यहाँ पर आरओ वाटर की मात्रा बढ़ानी होगी। अब यह हो गया केमिकल कौन सी मात्रा में लेना है। इसके बाद का जो पॉइंट है उसमें हम बात करेंगे कौन सा केमिकल क्यों ऐड किया है। pine oil यहाँ पर क्लीनिंग, डिओडराइजिंग एजेंट और roomfreshner के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। PEG 15 कोकोमोनियम क्लोराइड यहाँ पर इमल्सिफाइंग एजेंट, डिटर्जेंट और हार्ड surface cleaner के तौर पर इस्तेमाल किया है। प्रोपिलीन ग्लाइकॉल मोनोमिथिल ईथर यहाँ पर सॉल्वेंट के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। सोडियम लॉरिल सैक्रोसिनेट यहाँ पर wetting agent, high foaming agent and detergency property के लिए इस्तेमाल किया है। आरओ वाटर यहाँ पर सॉल्वेंट या यूनिवर्सल डाइल्यूएंट के तौर पर इस्तेमाल किया है। preservative के तौर पर यहाँ पर EDTA का काम करता है, जो कि आपके प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ बढ़ाएगा और चिलेटिंग प्रॉपर्टीज़ के लिए इस्तेमाल करेगा। यहाँ पर आपको एक स्पेशल प्रिकॉशन लेना है, जो ऑर्डर में केमिकल ऐड करने के लिए बोला गया है उसी ऑर्डर में केमिकल ऐड करना है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने बहुत से पॉइंट बताने का प्रयास किया। आप इस प्रोडक्ट को ट्रायल बेस पर बनाकर रिजल्ट्स चेक कर उसके पश्चात कमर्शियल लेवल पर ट्राई करेंगे। अगर आपको किसी पॉइंट पर इंफॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें, मैं उस पर काम कर कर आपको रिप्लाई देने का प्रयास करूंगा। Thank you very much for watching our video.